नमस्कार बच्चों, मेरे YouTube channel Gyanvardhan by Rita Yadav में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन है। बच्चों, आज हम NCERT की सातवीं कक्षा की संस्कृत पुस्तक रुचिरा भाग दो के षष्ठ पाठ सदाचार के अभ्यास प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। इसके भाग एक के अंतर्गत हमने पाठ के सरलार्थ तथा भाव को किया था और आज भाग दो के अंतर्गत अभ्यास प्रश्न करेंगे। पाठ का पहला प्रश्न है, सर्वान श्लोकान सस्वरम गायत। इस प्रश्न के अंतर्गत आपको जितने भी श्लोक इस पाठ के अंतर्गत आए, उन सभी का गायन करना है। तो अब हम करेंगे प्रश्न दो। उपयुक्त कथनानाम समक्षम आम, अनुपयुक्त कथनानाम समक्षम न इति लिखत। यानी जो कथन सही है, जो वाक्य सही है, उनके आगे हाँ यानी आम, और जो कथन सही नहीं है उनके आगे न लिखना है। इसका पहला प्रश्न है, प्रातः काले ईश्वरम स्मरेत, सुबह के समय भगवान का स्मरण करना चाहिए। तो ये सही वाक्य है या गलत? ये सही वाक्य है, तो इसका उत्तर होगा आम। अगला है, अनृतम बुरियात, झूठ बोलना चाहिए। क्या झूठ बोलना चाहिए? नहीं, तो इसका उत्तर क्या होगा? न। मनसा श्रेष्ठ जन्म सेवेत, मन से श्रेष्ठ लोगों को सेवा करनी चाहिए। जो श्रेष्ठ लोग होते हैं, जो सज्जन लोग होते हैं, वो मन से सबकी सेवा करते हैं, गुरु की, अपने माता पिता की। तो क्या ये वाक्य सही है? हाँ, ये वाक्य सही है, इसलिए हम यहाँ लिखेंगे आम। अगला है, मित्रेण कलहम कृत्वा जनः सुखी भवति। मित्र के साथ लड़ाई झगड़ा करके जो लोग हैं वो सुखी होते हैं। क्या कभी कोई इंसान लड़ाई झगड़े से सुखी होता है? नहीं, बिल्कुल नहीं। तो इसका उत्तर क्या होगा? न। अगला है, श्वः कार्यम अद्य कुर्वीत। आने वाले कल का काम आज कर लेना चाहिए। श्व यानी आने वाला कल, टुमारो। तो कल का काम आज कर लेना चाहिए। क्या ये सही है? हाँ, ये बिल्कुल सही है कि हमें किसी भी काम को समय से पहले ही समाप्त कर लेना चाहिए। तो इसका उत्तर क्या होगा? आम। हमारा अगला प्रश्न है, एक पदेन उत्तरत। एक पदेन उत्तरत अर्थात एक पद में उत्तर लिखिए या उत्तर दीजिए। अब एक पद यानी एक शब्द, हमें इस प्रश्न का उत्तर केवल एक शब्द में देना है, हमें पूरे वाक्य को नहीं लिखना है। अब हमारा इसका पहला प्रश्न है, कह ना प्रतीक्षते, कौन प्रतीक्षा नहीं करती? मृत्यु। मृत्यु कभी भी किसी की प्रतीक्षा नहीं करती। तो इसका उत्तर क्या होगा? मृत्यु।
अगला है, सत्यता कदा व्यवहारे स्यात्। सच्चाई को कब होना चाहिए हमारे व्यवहार में? सर्वदा, हमेशा सच्चाई जो है हमारे व्यवहार में होनी चाहिए। तो इसका उत्तर क्या होगा? सर्वदा। अगला है, किम बुरियात। क्या बोलना चाहिए? सत्य। हमेशा क्या बोलना चाहिए? सत्य। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? सत्यम। किम बुरियात? सत्यम। अगला है, केन सह कलहम कृत्वा नरः सुखी ना भवेत्। केन सह कलहम, किसके साथ झगड़ा कृत्वा करके नरः सुखी ना भवेत्, मनुष्य सुखी नहीं होता। हमने इस पाठ के अंतर्गत क्या पढ़ा था कि मित्र से झगड़ा करके कभी भी कोई सुखी नहीं होता। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? मित्रेण। यहाँ केन सह सह के योग में हमेशा तृतीया विभक्ति आती है, इसलिए यहाँ पर क्या उत्तर होगा? मित्रेण, मित्र के साथ। मित्र के साथ झगड़ा करके कभी भी कोई इंसान सुखी नहीं होता। अगला है, कह महारिपु अस्माकम शरीरे तिष्ठति। कौन सा महान शत्रु है जो हमारे शरीर में रहता है? आलस्य। आलस्य जो है वो इंसान का सबसे बड़ा शत्रु है, उसे दूसरे किसी भी शत्रु की आवश्यकता नहीं है। केवल मात्र हमारे शरीर का जो आलस्य है वही काफी है हम हमसे शत्रुता निभाने के लिए। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? आलस्य। हमारा अगला प्रश्न है, रेखांकित पदानि आधृत्य प्रश्न निर्माणम कुरुत। यानी यहाँ पर जो हमें वाक्य दिए गए हैं उसमें जो ये रेखांकित शब्द हैं, रेखांकित अर्थात जो ये अंडरलाइन वर्ड्स हैं, उनको हमें, उनके स्थान पर हमें प्रश्नवाचक शब्द को लिखना है और अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह लगाना है, क्योंकि जब भी हम प्रश्न बनाते हैं तो प्रश्नवाचक चिन्ह के बिना हम प्रश्न निर्माण नहीं कर सकते। तो हमारे, हमें यहाँ पर उत्तर दिए गए हैं और हमें इनका प्रश्न बनाना है। तो पहला जो हमें वाक्य दिया गया है वो क्या है? मृत्यु ना प्रतीक्षते, मृत्यु प्रतीक्षा नहीं करती। तो इसका प्रश्न क्या बनेगा? कह ना प्रतीक्षते, कौन प्रतीक्षा नहीं करती। तो मृत्यु के स्थान पे क्या आ जाएगा? कह, और फिर हम पूरे वाक्य को एज इट इज लिख देंगे, कह ना प्रतीक्षते, और अंत में हम प्रश्नवाचक चिन्ह लगा देंगे। हमारा अगला प्रश्न है, कलहम कृत्वा नरः दुखी भवति। झगड़ा करके मनुष्य दुखी होता है। तो क्या करके न मनुष्य दुखी होता है? तो क्या के लिए हम क्या लिखेंगे? किम। तो यहाँ पर कलहम के स्थान पे आ जाएगा किम। किम कृत्वा नरः दुखी भवति, और अंत में लग जाएगा प्रश्नवाचक चिन्ह। अगला वाक्य है, पितरम कर्मणा सेवेत, पिता की कर्म से सेवा करनी चाहिए। तो यहाँ पर पितरम है तो उसकी जगह पे क्या आ जाएगा? कम। किसकी? कर्मणा सेवेत, किसकी कर्म से सेवा करनी चाहिए? तो कम कर्मणा सेवेत और अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह। अगला है, व्यवहारे मृदुता श्रेयसी, यानी जो हमारा व्यवहार है उसमें जो कोमलता है वो सबसे श्रेष्ठ है, सबसे बड़ी है। जो इंसान का आ, के व्यवहार के अंदर, बिहेवियर में जो इंसान की सॉफ्टनेस होती है वो सबसे बढ़कर होती है। तो यहाँ पर हमें इसका मृदुता, क्योंकि स्त्रीलिंग शब्द है, प्रथमा विभक्ति है, तो स्त्रीलिंग शब्द के लिए क्या हो जाएगा? का। तो यहाँ आ जाएगा व्यवहारे का श्रेयसी, यानी व्यवहार में कौन श्रेष्ठ है। अगला है सर्वदा व्यवहारे ऋजुता विधेया, हमेशा व्यवहार में सरलता होनी चाहिए। तो हमेशा, यहाँ समय की बात हो रही है, कब, तो इसके लिए संस्कृत में क्या शब्द है? कदा। समय, जब भी समय से संबंधित कोई प्रश्न पूछा जाता है तो उसके लिए हमें कदा शब्द का प्रयोग करना होता है। ये जो कदा है, कदा अव्यय शब्द है जिसका अर्थ होता है कब। तो कब व्यवहारे, कदा व्यवहारे ऋजुता विधेया, कब व्यवहार में सरलता होनी चाहिए। और अंत में हमारा प्रश्नवाचक चिन्ह यहाँ पर लग जाएगा। अगला प्रश्न है, प्रश्न मध्य त्रीणि क्रियापदानि सन्ति, यानी इस प्रश्न के मध्य में, यहाँ बीच में हमें तीन क्रियाएं दी गई हैं, ब्रूयात, सेवेत और स्यात। तानी प्रयुज्य सार्थक वाक्यानि रचयत, यानी इन तीनों का प्रयोग करके हमें सार्थक वाक्यों की रचना करनी है। सार्थक क्या है? सार्थक यानी ऐसे वाक्यों की रचना जिनका की अर्थ हो। यहाँ हमें जैसे वाक्य दिए गए हैं, मनसः मातरम पितरम च, मन से माता और पिता की, आगे ब्लैंक है, क्रिया नहीं लगी हुई है। अगला अनृतम प्रियम च न, झूठ और प्रिय नहीं। व्यवहारे सर्वदा औदार्यम, व्यवहार में हमेशा उदारता। श्रेष्ठ जन्म कर्मणा, श्रेष्ठ लोग कर्म से। व्यवहारे कदाचन कौटिल्यम न, व्यवहार में कभी भी कुटिलता नहीं। सत्यम अप्रियम च न, सत्य और अप्रिय नहीं। वाचाम गुरुम, वाणी से गुरु की। सत्यम प्रियम च, सत्य और प्रिय। अब आप देखेंगे यहाँ पर किसी भी वाक्य में क्रिया नहीं लगी हुई है। यहाँ पर हमें तीन क्रियाएं दी गई हैं, बोलना चाहिए, सेवा करनी चाहिए और होनी चाहिए। तो अब हम यहाँ से एक एक वाक्य को लेंगे। जैसे हम पहला हम ये ले लेंगे, अनृतम प्रियम च न बुर्यात, यानी झूठ, झूठा, झूठ, प्रिय झूठ जो है वो नहीं बोलना चाहिए। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? अनृतम प्रियम च न बुर्यात, यानी प्रिय झूठ नहीं बोलना चाहिए। अगला था व्यवहारे सर्वदा औदार्यम स्यात्, यानी व्यवहार में हमेशा उदारता होनी चाहिए। तो अगला बन गया व्यवहारे सर्वदा औदार्यम स्यात्। अगला है श्रेष्ठ जन्म कर्मणा, श्रेष्ठ लोग कर्म से क्या करते हैं? सेवा। तो क्या बन जाएगा? श्रेष्ठ जन्म कर्मणा सेवेत। अगला है व्यवहारे कदाचन कौटिल्यम न, स्यात, यहाँ से क्या लग जाएगा? स्यात, यानी व्यवहारे कदाचन कौटिल्यम न्यास्यात, व्यवहार में कभी भी कुटिलता या टेढ़ापन नहीं होना चाहिए। अगला है सत्यम अप्रियम च न बुरियात, यानी जो अप्रिय सच है वह नहीं बोलना चाहिए, तो सत्यम अप्रियम च न बुरियात। अगला है वाचाम गुरुम सेवेत, यानी वाणी से गुरु की सेवा करनी चाहिए, वाचाम गुरुम सेवेत। अगला है सत्यम प्रियम च बुरियात, यानी सत्य और प्रिय बोलना चाहिए। अगला मनसा मातरम पितरम च सेवेत, यानी मन से माता और पिता की सेवा करनी चाहिए। तो इस प्रश्न में हमें जो यहाँ पर वाक्य दिए गए हैं इन कॉलम्स में, वहां से हमें वाक्यों को लिखना है और उसके आधार पर हमें इन तीनों में से एक एक क्रिया शब्द का प्रयोग कर कर वाक्य बनाने हैं। हमारा अगला है मंजुषात अव्यय पदानि चित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत, यानी मंजुषा से अव्यय पदों को चुनकर रिक्त स्थानों को पूरा कीजिए। अब यहाँ पर हमें मंजुषा में कुछ शब्द दिए गए हैं, तथा, न, कदाचन, सदा, च, अपि। तथा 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 का अर्थ होता है तथा या और, न नहीं, कदाचन कभी, सदा हमेशा, च और, अपि भी। तो अब यहाँ पर हमारा पहला वाक्य है भक्तः डैश ईश्वरम स्मरति, भक्त हमेशा ईश्वर का स्मरण करता है। तो यहाँ हमेशा के लिए कौन सा सर्व अव्यय शब्द है? सदा। अगला है असत्यम न वक्तव्यम, झूठ नहीं बोलना चाहिए। तो नहीं के लिए क्या शब्द है? न। अगला है प्रियम डैश सत्यम वदेत, प्रिय तथा सत्य बोलना चाहिए। तो प्रिय तथा सत्य बोलना चाहिए, इसलिए यहां पर क्या आ जाएगा? तथा। लता मेधा च विद्यालयम गच्छत, लता और मेधा विद्यालय जाते हैं। तो अब यहाँ लता और मेधा हमेशा नाम या संज्ञा या सर्वनाम पहले आते हैं और च बाद में लगता है। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा? लता मेधा च विद्यालयम गच्छत। अगला है अपि कुशली भवान। अपि कुशली भवान का मतलब क्या है? जब हम अपि का प्रयोग पहले करते हैं और प्रश्नवाचक चिन्ह होता है तो अपि, वैसे अपि का अर्थ होता है भी, लेकिन जब हम उसे प्रश्नवाचक के रूप में लेते हैं तो उसका अर्थ हो जाएगा क्या आप कुशल हैं। तो अपि कुशली भवान, क्या आप कुशल हैं, और यहां लग जाएगा प्रश्नवाचक चिन्ह। अगला है महात्मा गांधी डैश अहिंसा न अत्यजन, महात्मा गांधी ने अहिंसा का त्याग नहीं किया। तो कभी भी, कभी भी अहिंसा का त्याग नहीं किया, तो कभी भी के लिए क्या शब्द हो जाएगा? कदाचन। हमारा अगला प्रश्न है चित्रम दृष्ट्वा मंजुषात पदानि च प्रयुज्य वाक्यानि रचयत, यानी इस चित्र को देखकर और इन शब्दों के आधार पे जो मंजुषा में हमें शब्द दिए गए हैं हमें वाक्यों का निर्माण करना है। इस चित्र के आधार पर, और यहाँ से हम एक एक शब्द लेंगे और वाक्य का निर्माण करेंगे। ये हम पर है कि हम वाक्य छोटे बनाएं या वाक्य बड़े बनाएं।
तो हमारा पहला वाक्य हमने बनाया अस्मिन चित्रे, क्योंकि हम चित्र के आधार पर बना रहे हैं, इसलिए हमने इसकी शुरुआत की अस्मिन चित्रे। इस चित्र में अस्मिन चित्रे शिक्षकः छात्रः च सन्ति। हमें इस चित्र में क्या दिख रहे हैं? शिक्षक और छात्र। तो हमने क्या लिखा? अस्मिन चित्रे शिक्षकः छात्राः च सन्ति। एक शिक्षक है और बहुत सारे छात्र हैं। अगला वाक्य बना हमारा, सह शिक्षकः कक्षायां श्याम पट्टे प्रश्नं लिखति। वह शिक्षक कक्षा में श्याम पट्टे यानी ब्लैक बोर्ड पर प्रश्नम लिखती, प्रश्न लिख रहे हैं। वह शिक्षक कक्षा में ब्लैक बोर्ड पर प्रश्न लिख रहे हैं। अगला वाक्य हमारा बनेगा, ते छात्राः पुस्तिकायाम उत्तराणि लिखन्ति। वे सब छात्र पुस्तिकायाम यानी उत्तर पुस्तिका में, नोटबुक में उत्तराणि लिखन्ति, उत्तर लिख रहे हैं। वे सब छात्र पुस्तिका में उत्तर लिख रहे हैं। अगला है केचन छात्राः श्याम पट्टम पश्यन्ति। आप देखेंगे इस चित्र में कुछ बच्चे जो हैं वो ब्लैक बोर्ड को देख रहे हैं और कुछ बच्चे बातें कर रहे हैं। तो हमने दो वाक्य बना दिए यहाँ पर, केचन छात्राः श्याम पट्टम पश्यन्ति, यानी कुछ जो छात्र हैं वो ब्लैक बोर्ड को देख रहे हैं, एंड और केचन छात्राः वार्तालापम कुर्वन्ति, और कुछ बच्चे जो हैं वो बातचीत कर रहे हैं। तो इस प्रकार हम छोटे-छोटे वाक्य भी बना सकते हैं और बड़े वाक्य भी बना सकते हैं। इन शब्दों के साथ-साथ हम कुछ शब्द अपने भी प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन हमारा प्रयास ये होगा कि सबसे पहले हम मंजूषा में आए हुए सभी शब्दों का प्रयोग करें। तो बच्चों, आज भाग दो के अंतर्गत हमने पाठ के अभ्यास प्रश्नों पर चर्चा की। धन्यवाद।